Good morning dear students, आज इस क्लास में हम लेंस की पावर के बारे में पढ़ने वाले हैं। लेंस की पावर से रिलेटेड जो टॉपिक्स इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे उसमें पहला टॉपिक है what is power of a lens. एक लेंस की पावर क्या होती है, इसको बहुत बेहतर ढंग से हम समझने वाले हैं। दूसरा, define one dioptre. One dioptre हम किसको बोलते हैं और ये डायोप्टर किस तरह से पावर से रिलेटेड है ये समझेंगे। तीसरा है कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज। अगर इंडिविजुअल लेंसेज को हम कंबाइन कर दें तो उससे पावर पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, क्या असर होगा, इसके बारे में हम इस लास्ट वाले टॉपिक में पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों पहला टॉपिक है what is power of lens. तो जो पावर लेंस की होती है, हम कॉन्वेक्स लेंस और कॉन्केव लेंस, इन दो लेंसेज के एग्जाम्पल को लेते हुए पढ़ेंगे। तो जरूरी है कि कॉन्वेक्स और कॉन्केव लेंस के बारे में आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। तो शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूं बच्चों, जो कॉन्वेक्स लेंस होता है उसको कन्वर्जिंग लेंस भी हम बोलते हैं। जैसे दो पैरेलल लाइट रेज इस तरह से जा रही है और यहां पे कॉन्वेक्स लेंस रखा है, तो इस लाइट रे को ये कॉन्वेक्स लेंस कन्वर्ज कर देगा, यानी अपने पाथ से इसको डिविएट करेगा और ये दो लाइट रेज एक पॉइंट पे आकर मिल जाएंगे। तो लेंस कन्वर्ज कर रहा लाइट रेज को, इसलिए कॉन्वेक्स लेंस को हम कन्वर्जिंग लेंस बोलते हैं। दूसरा लेंस होता है कॉन्केव लेंस। तो लाइट रे यूं पैरेलल जा रही है, यहां पे कॉन्केव लेंस रखा हुआ है, तो टकराने के बाद ये दोनों लाइट रेज डाइवर्ज हो जाएंगी, यानी दूर भागेंगे इस तरह से। तो हम इसीलिए कॉन्केव जो लेंस होता है उसको डाइवर्जिंग लेंस भी बोलते हैं। मेरे पास दोनों लेंस मौजूद है, मैं आपको दिखा देता हूं। पहले जैसे मैंने आपको बताया कॉन्वेक्स लेंस, तो कॉन्वेक्स लेंस कुछ इस तरह से होता है, यहां बीच में मोटा होता है और ये साइड में ये पतला होता है। अगर टच करोगे तो यहां आपको मोटा लगेगा और जैसे जैसे साइड में जाओगे ये पतला लगेगा। तो कॉन्वेक्स जो लेंस होता है कुछ इस तरह से होता है। और कॉन्केव लेंस को आप टच करोगे तो यहां बीच में ये पतला होता है यहां पे, और साइड में ये मोटा होता है, ठीक। तो इसको हम फिगर के थ्रू कुछ इस तरह से बनाते हैं। जैसे मैं कॉन्वेक्स लेंस बनाऊंगा तो कॉन्वेक्स लेंस ये दोनों साइड उभरा हुआ होगा, सही है, बीच में मोटा और साइड में पतला। इसको हम बोलते हैं कॉन्वेक्स लेंस। इसको बच्चों जैसे मैंने बताया कन्वर्जिंग लेंस भी बोलते हैं, यानी ये लाइट रेज को एक पॉइंट पे कन्वर्ज कर देती है। और दूसरा बीच में पतला होता है और साइड में मोटा होता है, यानी इसको हम बोलेंगे कॉनकेव लेंस। इसको हम डाइवर्जिंग लेंस भी बोलते हैं। डाइवर्जिंग इसलिए बोलते हैं, जैसा मैंने आपको समझाया कि ये लाइट रेज को डाइवर्ज कर देता है, दूर भगा देता है, ठीक। तो इतना आपने समझ लिया कि इसको कॉन्वेक्स लेंस या कन्वर्जिंग लेंस बोलते हैं, इसको कॉन्वेक्स कॉनकेव लेंस या डाइवर्जिंग लेंस बोलते हैं। अब एक कॉन्वेक्स लेंस लाइट को कन्वर्ज क्यों करता है और एक कॉनकेव लेंस लाइट को डाइवर्ज क्यों करता है, इसकी भी एक्सप्लेनेशन आपको दी जा सकती है कि ऐसा क्यों होता है। लेकिन इस क्लास में सिर्फ हम पावर ऑफ लेंस के बारे में पढ़ने वाले हैं, इसलिए इस टॉपिक को हम किसी दूसरी क्लास में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए आप इतना समझ जाओ कि इसको कन्वर्जिंग बोलते हैं, इसको डाइवर्जिंग, तो पावर से रिलेटेड जो बातें हैं हम अच्छे ढंग से समझ लेंगे। अब समझते हैं कि किसी लेंस की पावर क्या होती है। देखो, जैसे लाइट रे आ रही है और कॉन्वेक्स लेंस की बात कर रहा हूं, लाइट रे यूं आ रही है और टकराने के बाद लाइट रे अपने पाथ से, ओरिजिनल पाथ से इतनी झुक जाती है, यानी जाना इधर से चाहिए था, इधर झुक गई, ठीक। अब एक दूसरा लेंस लेते हैं, लाइट रे जाती है और अपने पाथ से, यानी लाइट रे उस पर टकराने के बाद अपने पाथ से इतनी झुक जाती है, तो पहले केस में कम झुकी, दूसरे केस में ज्यादा झुकी। इसका मतलब जो दूसरा वाला लेंस है वो ज्यादा उसकी पावर है, पहले वाले लेंस की पावर कम है, राइट। तो इसको फिगर के थ्रू समझते हैं। देखो, मैं दो लेंस यहां पे ले रहा हूं, एक लेंस यूं है, सही। अब ये बच्चों लाइट रे यूं आ रही है, टकराने के बाद लाइट रे इस तरह से जाती है और दूसरा एक लाइट रे और लेता हूं, टकराने के बाद ये लाइट रे यूं जा रही है, सही है। तो एक पॉइंट पे कन्वर्ज हो रही है। अब लाइट रे अगर ये लेंस नहीं होता तो किधर से जाती, तो आप बोलोगे इसका पाथ तो ये था, लेकिन लेंस आने की वजह से लाइट रे जो है वो बेंड हो गई, अपने ओरिजिनल पाथ से इस साइड में झुक गई। तो कितना डिविएट हुई, इतना डिविएट हुई, राइट। चलो मान लो ये एंगल थीटा मान लेते हैं, सही है। तो डिविएशन कितना हुआ ओरिजिनल पाथ से, इतने का डिविएशन हुआ। एक दूसरा मैं कॉन्वेक्स लेंस लेता हूं, सही है, ये लाइट रे गई, टकराई यहाँ पे, टकराने के बाद ये लाइट रे इधर बेंड हो गई और दूसरी लाइट रे मैं लेता हूँ, ये जाती है, टकराने के बाद यूँ बेंड हो जाती है, यानी अपने पास से डिविएट हो जाती है, या आप ऐसे कर सकते हो कि अपने ये कन्वर्ज हो जाती है एक पॉइंट पे आके। तो पाथ ओरिजिनल कौन सा था? ये था, और अपने ओरिजिनल पाथ से ये कितना डिविएट हो गई, तो आप बोलोगे ये थीटा, मान लो ये थीटा वन मान रहे हो, ये थीटा टू, तो आप बोलो, ये देखकर बोल सकते हो कि ये थीटा वन कम है, थीटा टू ज्यादा है। अब ये वाला जो लेंस है, इसने जो लाइट का पाथ है वो ज्यादा बेंड के, ज्यादा अपने पाथ से ज्यादा बेंड हो गई, नहीं तो ये ज्यादा पावरफुल है और ये कम पावरफुल, यानी इसकी पावर ज्यादा है, इसकी पावर कम है। तो ये कॉन्वेक्स लेंस के रेफरेंस में हमने समझा कि पावर क्या है। पावर मतलब इस लेंस की वो एबिलिटी है जिसके द्वारा ये लाइट रे को बेंड कर देती है, झुका देती है, राइट? जो लेंस ज्यादा झुकाएगा उस लेंस की पावर ज्यादा होगी, तो ये ज्यादा अपने पाथ से लाइट रे को झुका रहा है तो इसकी पावर ज्यादा है और इसकी पावर कम है। तो अब तक हमने सीखा कि इस कॉन्वेक्स लेंस की पावर ज्यादा है और इसकी कम है। रीजन ये है कि ये कॉन्वेक्स लेंस जो लाइट रे है उसको उसके ओरिजिनल पाथ से ज्यादा डिविएट कर देती है, यानी एंगल ऑफ डिविएशन जिसका ज्यादा होता है उस लेंस की पावर ज्यादा होती है। अब कॉन्केव लेंस का एग्जांपल लेते हैं। हम जानते हैं कि कॉन्केव लेंस जो होता है वो डाइवर्जिंग होता है, ये लाइट रे को डाइवर्ज कर देगा उसके पाथ से। तो ये लाइट रे आ रही है, टकराने के बाद लाइट रे डाइवर्ज हो जाएगी, दूर भाग जाएगी। इस तरह से हमने इसको दिखाया। इसका ओरिजिनल पाथ क्या था? ये था। इसी तरह से यहाँ पर भी हम दिखा सकते हैं। ये लाइट रे है, टकराई, टकराने के बाद लाइट रे कुछ इस तरह से डाइवर्ज, इसका ओरिजिनल पाथ क्या था? ये था। तो ओरिजिनल पाथ से लाइट रे इतना डिविएट हो गई, मान लो इसको हमने थीटा वन माना, यानी एंगल ऑफ डाइवर्जन आप बोल सकते हो या एंगल ऑफ डिविएशन भी बोल सकते हैं, सही है। अब एक दूसरा कॉन्केव लेंस मैं लेता हूँ, इस तरह से लिया, लाइट रे यूँ जा रही है, टकराई, टकराने के बाद ये डिविएट हो गए। इसी तरह से एक नीचे लाइट रे लेते हैं, टकराई और टकराने के बाद इस तरह से डिविएट हो गई।
तो ओरिजिनल पाथ क्या था लाइट का? ये था, और जा किधर से रही है? यहां से। तो एंगल ऑफ डिविएशन क्या हुआ? ये थीटा टू हुआ, राइट। अब यहां देखने से पता चल रहा है कि यहां पे ओरिजिनल पाथ से लाइट ज्यादा डिविएट हुई, यानी थीटा टू का एंगल ऑफ डिविएशन ज्यादा है। इसका मतलब ये कॉन्केव लेंस ज्यादा पावरफुल है। तो अब तक हमने सीखा कि लाइट रे अपने ओरिजिनल पाथ से जितना ज्यादा डिविएट होगी, या ऐसे बोल सकते हो लाइट रे अपने ओरिजिनल पाथ से जितना ज्यादा कन्वर्ज होगी या डाइवर्ज होगी, उतनी ही ज्यादा उसकी पावर होगी, ठीक। अब ये जो पावर बच्चों है, ये लेंस की किस प्रॉपर्टी पे डिफाइन की जा रही है, ये हम समझने वाले हैं। एक सिंपल भाषा में हमने ये समझ लिया कि वो लेंस ज्यादा पावरफुल होगा जो लाइट रे को ज्यादा कन्वर्ज या डाइवर्ज कर देगा, सही है। लेकिन ये कन्वर्जन या कन्वर्ज होना या डाइवर्ज होना किस बात पे डिपेंड कर रहा है, इसको हम समझने वाले हैं। तो यहां पर सबसे पहले फोकस करते हैं। बच्चों, हम जानते हैं कि दो पैरेलल लाइट रेज अगर प्रिंसिपल एक्सिस के चलती है तो टकराने के बाद वो फोकस से होकर गुजरती है, राइट। तो यहां पे लाइट रे जा रही है, टकराने के बाद ये कहां से होकर गुजरेगी? फोकस से। तो इसका मतलब ये फोकस वाला पॉइंट है और यहां पर ये फोकस वाला पॉइंट है। इसको F1 कर देता हूं, इसको F2 कर देता हूं, डन। जो ऑप्टिकल सेंटर है, ऑप्टिकल सेंटर से जो लेंथ है, यानी यहां से जो लेंथ है फोकस तक की, ठीक है, इसको बच्चों हम फोकल लेंथ बोलते हैं। तो यहां पे भी सेम ऑप्टिकल सेंटर से ये जो डिस्टेंस है इसको हम फोकल लेंथ बोलेंगे, ठीक। अब यहां पर ध्यान से ऑब्जर्व करो, ये फोकल लेंथ ज्यादा है कि ये फोकल लेंथ ज्यादा है? आप बोलोगे ये फोकल लेंथ ज्यादा है। इसका मतलब ये हुआ कि एंगल ऑफ डिविएशन अगर कम है तो फोकल लेंथ ज्यादा है, एंगल ऑफ डिविएशन ज्यादा है तो फोकल लेंथ कम है। या ऐसे आप समझ सकते हो कि जिसकी पावर ज्यादा है, ये ज्यादा डाइवर कन्वर्ज हुआ, इसका मतलब इसकी पावर, जिसकी पावर ज्यादा है फोकल लेंथ उसकी कम है, और जिसकी पावर कम है उसकी फोकल लेंथ ज्यादा है। तो यहां से हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि जो पावर होती है वो फोकल लेंथ के रेसिप्रोकल होती है। तो इसीलिए हमने एक फार्मूला बनाया, पावर को पी से डिनोट करते हैं, is equal to one upon F. लेकिन जो ये एफ है, फोकल लेंथ है, इसको हमेशा और हमेशा हम मीटर में ही लिखते हैं, ठीक बात।
अच्छा, यहाँ पे ये चीज कैसे देखेंगे, तो चलो यहाँ पर भी समझ लेते हैं। लाइट रे जा रही है, लाइट रे डाइवर्ज हो गई, तो यहाँ तो कहीं पर आगे नहीं मिलेगी। पीछे अगर हम प्रोड्यूस करें, राइट, इस तरह से, यहाँ पे इस तरह से, तो लाइट रे जहाँ से आती हुई प्रतीत होती है या अपीयर टू मीट होती है, एक्चुअल में नहीं मीट हो रही, हमने प्रोड्यूस किया तो ऐसा महसूस हुआ कि यहाँ से लाइट रे ये चल रही है। तो ये जो डिस्टेंस होगी बच्चों, यानी यहाँ से इस ऑप्टिकल सेंटर की जो डिस्टेंस होगी, इसी को हम फोकल लेंथ बोलेंगे, यानी यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस को हम फोकल लेंथ बोलेंगे। ठीक बात। अब यहाँ पे देखते हैं, इसको हम पीछे ऐसे प्रोड्यूस करें, राइट, इसको पीछे प्रोड्यूस करें, राइट, तो ये फोकल लेंथ ये है, सही है। तो आप देख रहे होंगे इसकी जो फोकल लेंथ है, यहाँ पे तो फोकल लेंथ इसकी यहाँ तक है और इसकी फोकल लेंथ यहाँ तक है, राइट। तो फोकल लेंथ इसकी कम है एफ टू की, मतलब इन दोनों लेंस में अगर मैं बात करूँ, फोकल लेंथ एफ वन की ज्यादा है एफ टू से, सही है, और यहाँ पे फोकल लेंथ एफ वन की ज्यादा है एफ टू से, ठीक बात। इतनी बात आप समझ गए। अब फोकल लेंथ किसकी ज्यादा होती है, किसकी कम होती है, वो अभी थोड़ी देर में हम समझेंगे। यहाँ तक आप बात समझ गए कि फोकल लेंथ जिसकी ज्यादा होती है उसकी पावर कम होती है। यहाँ पे देखो फोकल लेंथ इसकी कम है और इस लेंस की पावर ज्यादा होती है, ये ज्यादा डाइवर्ज कर रहा है, राइट, यानी ये रिलेशनशिप करेक्ट। तो दोनों लेंस का हेल्प लेके, कॉन्वेक्स और कॉन्केव लेंस की हेल्प लेके हमने ये समझा कि पावर फोकल लेंथ के रेसिप्रोकल होती है। तो इस तरह से हमने ये रिलेशनशिप पाया कि power is equal to one upon F, और जहाँ पर जो एफ होता है वो मीटर में होना चाहिए। अब ये हम सोचते हैं कि ये फोकल लेंथ जो होती है किस तरह से डिसाइड की जाती है। तो बच्चों हमने एक, अ, फार्मूला पढ़ा था कि focal length is equal to radius of curvature divided by two. Radius of curvature जो होती है उसका आधा जो होता है वो फोकल लेंथ होती है। रिलेशनशिप ये था, focal length is equal to radius of curvature divided by two, सही है। यानी अगर मैं दो गोले लूँ बच्चों इस तरह से और एक गोला इस तरह से, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होती है, सेंटर से दूरी, ऑप्टिकल सेंटर से ऑप्टिकल सेंटर से ये जो डिस्टेंस होती है इसी को हम फोकल लेंथ बोलते हैं। और यहाँ पे देखो, सॉरी, इसको रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलते हैं, क्योंकि ये गोले की रेडियस है तो रेडियस ऑफ कर्वेचर, ये कर्वेचर मतलब कोई चीज घूमी है तो इस कर्वेचर की रेडियस ये है। और यहाँ पे अगर हम करें तो इस कर्वेचर की रेडियस ये है, राइट। यहाँ पे आर वन मान लेते हैं, आर वन। तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे रेडियस ऑफ कर्वेचर ज्यादा है तो इसका आधा करोगे तो इसकी फोकल लेंथ भी ज्यादा होगी, यानी यहाँ पे जो फोकल लेंथ होगी वो ज्यादा होगी, और यहाँ पे जो देखो इसका आधा करेंगे तो इसकी फोकल लेंथ कम होगी, राइट। ये, और हम जानते हैं कि गोले से काट के ही ये लेंसेज बनाए जाते हैं, राइट। तो इसका मतलब अगर इस गोले से काट के लेंस बनाया गया तो इसकी फोकल लेंथ कम होगी, सही है। रेडियस ऑफ कर्वेचर कम तो डिवाइड करोगे तो कम ही आंसर, ज्यादा रखोगे तो डिवाइड करोगे तो ज्यादा आंसर है, यानी रेडियस ऑफ कर्वेचर जिसकी कम होगी उसकी फोकल लेंथ भी कम, रेडियस ऑफ कर्वेचर जिसकी ज्यादा होगी उसकी फोकल लेंथ भी ज्यादा होगी। तो अगर मुझे बनाना है एक हाई पावर का लेंस, राइट, तो फोकल लेंथ मुझे कम लेनी होगी, यानी रेडियस ऑफ कर्वेचर कम हो ऐसा हमको लेंस बनाना होगा। तो अब एग्जाम्पल के थ्रू थोड़ा समझते हैं। देखो जैसे ये हाथ है, अब हाथ यहाँ पे गोला लिया मैंने, इतना बड़ा गोला बना, गोला छोटा है तो फोकल लेंथ कम होगी, यानी इसकी पावर ज्यादा होगी। अब मैं इसको इस तरह से करता हूं तो गोला बड़ा बन गया, गोला बड़ा बन गया तो इसका मतलब ये हुआ कि इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर ज्यादा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसकी फोकल लेंथ भी ज्यादा होगी। यानी सिचुएशन बच्चों कुछ इस तरह से है, राइट। ये देखो मैंने यूँ कर दिया, राइट, तो गोला छोटा बन रहा है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस देखो, गोला छोटा बन रहा है लेकिन मोटाई इसकी ज्यादा लग रही है, राइट। अब देखो मैं इसको बड़ा करता हूँ, इस तरह से किया, इस तरह से, तो क्या हुआ, अब ये गोला, गोला जो है ये तो बड़ा बन गया, राइट, लेकिन इसकी मोटाई कम हो गई। यानी मोटा अगर लेंस होगा तो उसकी पावर ज्यादा होगी, पतला लेंस होगा तो उसकी पावर कम होगी। पतले लेंस की जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होती है वो ज्यादा होती है, तो फोकल लेंथ उसकी ज्यादा मिलेगी, और फोकल लेंथ ज्यादा मिलेगी तो पावर कम हो जाएगी, ठीक। अब आप समझ गए होंगे कि power is equal to one upon F होता है और F is equal to R by two होता है। तो जितना बड़ा गोला होगा, यानी जितनी बड़ी रेडियस ऑफ कर्वेचर होगी, फोकल लेंथ उतनी ज्यादा होगी, तो पावर उतनी ही कम होगी। यानी छोटा गोला, मोटा आप लेंस लोगे, मोटा लेंस लोगे तो वो छोटे गोले से बना होगा तो उसकी फोकल लेंथ कम होगी तो पावर ज्यादा होगी, ठीक।
अब इतनी बातें आप समझ गए कि power is equal to one upon F और ये रिलेशनशिप। तो फाइनली आप ये समझ गए कि अगर आपको पावर ज्यादा लेना है तो फोकल लेंथ कम करनी है, फोकल लेंथ कम करनी है यानी गोला छोटा रखना, गोला छोटा रखना है यानी रेडियस ऑफ कर्वेचर कम रखनी है, राइट। रेडियस ऑफ कर्वेचर आप कम रखोगे तो फोकल लेंथ कम आएगी तो पावर ज्यादा हो जाएगी, ठीक। इसका अपोजिट, अगर फोकल लेंथ आप ज्यादा रखोगे तो गोला बड़ा रखना होगा यानी पतला लेंस रखना होगा। पतला लेंस आप रखेंगे तो उसकी फोकल रेडियस ऑफ कर्वेचर ज्यादा बनेगी, रेडियस ऑफ कर्वेचर ज्यादा बनेगी तो फोकल लेंथ कम हो जाएगी, ठीक बात। तो ये आपने समझा। अब बच्चों यहां पे पावर की यूनिट हम समझते हैं। पावर, अब इस फार्मूले से हम बता सकते हैं मीटर है तो पावर की यूनिट क्या होगी ये देख लेते हैं। Unit of power, power of lens obviously, तो इसकी यूनिट होगी बच्चों मीटर इनवर्स, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं मीटर इनवर्स। एसआई यूनिट किसी भी डिस्टेंस की मीटर ही होती है, तो मीटर इनवर्स या मीटर इनवर्स को ही एक स्पेशल नाम दिया जाता है डायोप्टर। तो जनरली आप सुनते हो डायोप्टर, डायोप्टर इस तरह से, ठीक बात। तो बच्चों फोकल लेंथ अगर पॉजिटिव होगी, राइट, तो आंसर पॉजिटिव में आएगा, यानी पावर अगर बच्चों पॉजिटिव में आपको दिख रही है, ठीक है, जैसे पॉजिटिव का वन टू फाइव, तो ये हंड्रेड परसेंट कॉन्वेक्स लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है। तो इसको आप अच्छे से ध्यान में बिठा लो कि जब कोई बताए कि मेरे चश्मे की पावर प्लस में है तो आप समझ जाना उस पर्सन को कॉन्वेक्स लेंस लगा है। अगर पावर निगेटिव में, वैसे निगेटिव वन पॉइंट टू फाइव, तो ये कॉन्केव लेंस होगा, यानी पर्सन को जो लेंस लगा है वो कॉन्केव लेंस लगा हुआ है, ठीक है। तो पॉजिटिव निगेटिव से आप समझ गए कि क्या चीज ये डिनोट करता है, ठीक। इतना आप चाहें तो इसको लिख लें पहले, उसके बाद मैं इसको मिटा के यहां पे और इंफॉर्मेशन आपको बताने वाला, ठीक। तो ये मैंने इसको मिटा दिया। अब बच्चों वन डायोप्टर हम डिफाइन करते हैं। देखो वन कब आंसर आएगा, जब हम यहां पे वन रख दें, राइट, तो आंसर क्या आ जाएगा पावर का, इसका आंसर आएगा वन, यानी वन डायोप्टर, राइट। तो वन डायोप्टर कब आता है, जब एक मीटर की फोकल लेंथ लेते हैं तो उसकी वैल्यू वन डायोप्टर होती है। तो मैंने बताया कि अगर आप एक ऐसा लेंस लेते हो जिस लेंस की फोकल लेंथ वन मीटर होगी तो उस फोकल लेंथ की जो पावर होती है वो वन डायोप्टर हो जाती है, ठीक है। तो आप समझिए वन डायोप्टर किसको बोलते हैं, डायोप्टर किसकी यूनिट है, पावर की यूनिट है, ठीक।
तो if focal length of a lens is taken 1 metre then the lens is of 1 dioptre. ठीक, अब बात करते हैं बच्चों कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज के बारे में। तो कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज का मतलब हम लेंसेज को अगर कंबाइन कर दे तो पावर पे क्या असर हो। मैं एक बार इसको रिवाइज करा देता हूं फटाफट से ताकि आपके दिमाग में चीजें बैठ जाए। देखो, पावर का मतलब होता है कि कोई लेंस किसी लाइट रे को कितना डाइवर्ज करती है या कन्वर्ज करती है, या ऐसे बोल सकते हो लाइट रे कितनी ज्यादा, लाइट रे कितनी ज्यादा अपने पास से डिविएट होती है, तो उसी को हम बोलते हैं वो लेंस की पावर है। अब कन्वर्जन या डाइवर्जन, कोई पैरेलल लाइट रे आ रही है, ये डिपेंड करता है कि उसकी फोकल लेंथ क्या है, राइट। अब हमने देखा कि फोकल लेंथ अगर ज्यादा है तो पावर कम होती है, फोकल लेंथ कम है तो पावर ज्यादा होती है। वैसे भी एक कॉमन सेंस से आप बात समझो कि कोई लेंस अगर किसी चीज को ज्यादा डाइवर्ट कर देता है या ज्यादा कन्वर्ज कर देता तो उसकी पावर ऑब्वियसली ज्यादा होगी। और ये ज्यादा कन्वर्ज या डाइवर्जन तभी हो सकता है जब उस लेंस की फोकल लेंथ कम हो। फोकल लेंथ ज्यादा होगी तो वो ज्यादा कन्वर्ज ही नहीं करेगा, डाइवर्ज ही नहीं करेगा, क्योंकि फोकल लेंथ यहां है तो उसको आराम से जाने से ये इस तरह से ज्यादा डिविएशन की जरूरत नहीं। लेकिन अगर फोकल लेंथ यहां है तो उसको बहुत ज्यादा डाइवर्ज करना पड़ेगा। तो जितना ज्यादा कन्वर्जन या कन्वर्ज या डाइवर्ज लाइट रे होती है उतनी उसकी ज्यादा पावर होती है। ये फोकल लेंथ से रिलेट करेंगे तो फोकल लेंथ कम तो पावर ज्यादा, पावर ज्यादा है, पावर कम है तो इसका मतलब फोकल लेंथ उसकी ज्यादा है। मीटर में हम, अ, फोकल लेंथ को रखते हैं तो पावर की यूनिट मीटर इनवर्स या डायोप्टर हो जाती है। और 1 डायोप्टर का मतलब बच्चों होता है कि ऐसा लेंस जिसकी फोकल लेंथ अगर 1 मीटर हम लें तो उस लेंस की पावर 1 डायोप्टर हम बोलेंगे। अब कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज की बात करते हैं। जैसा मैंने आपको शुरू में दिखाया था कि मेरे पास यहां पर दो लेंसेज है, ये कॉन्वेक्स है और ये कॉन्केव। अब ध्यान से जरा ऑब्जर्व करना, देखो यहां पर मैंने इस तरह से आपको दिखाया, राइट, सही है। और इसको हेल्प से देखोगे तो आपको इस तरह से फॉन्ट दिख रहा होगा, डन। अब मैंने क्या किया, इसकी कुछ पावर है, इसकी पावर है, और मैं जानता हूं इन दोनों की फोकल लेंथ सेम है, राइट। कितनी है मैं इस पे नहीं जा रहा, मैं ये बोल रहा हूं इन दोनों की फोकल लेंथ सेम है, ठीक। एक की पॉजिटिव है क्योंकि एक ये कॉन्वेक्स है, इसकी नेगेटिव है क्योंकि ये कॉन्केव है, राइट।
अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं, हमने कंबाइन कर दिया, कंबाइन करके मैं अब इसको देख रहा हूं, एक तो मैं ये अलग से देख रहा हूं, इसका अलग से देख रहा हूं, उसके बाद इसकी इंडिविजुअल पावर है, इसकी इंडिविजुअल पावर है, दोनों पावर सेम है, एक की पॉजिटिव है एक की नेगेटिव है, कॉन्वेक्स की पॉजिटिव है इसकी नेगेटिव है। अब मैंने इसको दोनों को कंबाइन कर दिया तो नेट पावर क्या होगी ये हम कैसे पता करते हैं। तो बच्चों नेट पावर दोनों पावर्स का या जितने भी लेंस हैं उन पावर का अल्जेब्राइक सम होता है। तो इसका मतलब अगर नेट पावर, हम कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज के बारे में अभी हम बात कर रहे हैं, नेट पावर बात करें, जब हम लेंसेज को कंबाइन करते हैं तो वो क्या होंगी, P1 plus P2 plus P3 and so on, ठीक है। तो यहां पे ध्यान रखना ये अल्जेब्राइक सम है बच्चों, अल्जेब्राइक सम है, यानी जो पावर को हम ऐड करेंगे वो प्लस माइनस चिन्ह के साथ ऐड करेंगे। अब जैसे ये लेंस है, दो लेंस है हमारे पास, तो अगर P net मैं निकालना चाहता हूं तो P1 plus P2 होगा, राइट। एक लेंस की पावर एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बोल रहा हूं, एक लेंस की पावर ये है नहीं, मैं आपको बोल रहा हूं एग्जाम्पल के थ्रू कि ऐसा मान लो कि इसकी पावर 1.25 डायोप्टर है प्लस में, तो प्लस में है इसका मतलब ये कॉन्वेक्स है, ठीक। और इसकी पावर को हम मैं जोड़ना चाहता हूं तो ये नेगेटिव में है, राइट, और सेम पावर है तो 1.25, राइट। तो इसका मतलब 1.25 में प्लस माइनस का माइनस हो जाएगा, 1.25 डायोप्टर में जोड़ूंगा तो पॉजिटिव नेगेटिव कैंसिल हो जाएगा, यानी नेट पावर क्या हो जाएगी, जीरो। इसका मतलब सेम पावर के दो लेंस, एक, एक को कॉनकेव और एक कॉन्वेक्स को अगर हम इस तरह से कंबाइन कर देंगे तो इसमें कोई भी पावर नहीं बचेगी। ये एक सिंपल मिरर के जैसे काम कर रहा है, जिसमें ल-, जैसे हम नॉर्मली देखते हैं वैसे ही हमको दिखेगा, इसमें कोई पावर नहीं। तो इस तरह से आपको जिस तरह की पावर चाहिए उसके हिसाब से आप लेंसेज को कंबाइन कर सकते हैं और पावर का पता कर सकते हैं। कभी ऑप्टिशियन के पास, जो चश्मे बनाते हैं उनके पास आप जाएंगे और मान लो कि आईज में कुछ डिफेक्ट है, तो वो अलग-अलग पावर का लेंस लगाते हैं आपके आंख के सामने, राइट, जिसपे आपको बेहतर ढंग से समझ में आ जाता है, फॉन्ट दिखने लगता है, वो समझ जाते हैं कितने पावर का लेंस आपको लगेगा। जैसे मान लो एग्जाम्पल के लिए 1.25 का ये है और, अ, 0.75 का ये है, दोनों को मिलाया उन्होंने और दोनों पॉजिटिव है, तो 1.25 और 0.75 को जोड़ेंगे तो 2 आएगा, यानी 2 डायोप्टर का पावर का आपको लेंस चाहिए होता है कॉन्वेक्स, राइट। इसी तरह कॉनकेव का भी होता है, राइट। तो अलग-अलग वो ट्राई करेंगे, जिसपे आपको प्रॉपरली दिखने लगेगा उसकी पावर को सिंपली ऐड कर देंगे, साइन के साथ ऐड कर देंगे। अगर मान लो एक कॉनकेव और कॉन्वेक्स है, और उसके बाद आपको नेट पावर का लेंस कौन सा लगेगा वो आपको बता देते हैं, ठीक।
अब अगर हमने इतनी बातें पढ़ी लेंस की पावर से संबंधित, तो हमारी आंखों में कुछ डिफेक्ट होते हैं, जैसे किसी को पास की चीजें साफ नहीं दिखाई देती, किसी को दूर की चीजें साफ नहीं दिखाई देती, राइट, किसी को दोनों साफ नहीं दिखाई देती। तो हम कैसे करेक्ट करते हैं इस विजन को, मतलब इस आई के डिफेक्ट को हम कैसे करेक्ट करते हैं, इसके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे कि किस तरह के लेंस की जरूरत होती है एक पर्टिकुलर डिफेक्ट अगर आई में है। ठीक है, तो चलो इस क्लास के लिए इतना ही। Thanks for watching this video, thank you very much.